हेलो एंड वेलकम चु मैं न्यू व्लॉग आफ्टो सो लॉंग हम सब ठीक हैं आशा करती हूँ आप भी स्वस्थ होंगे तो चलिए आज चलते हैं अमरकंटक की यात्रा पर सो घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही हमने हाईवे क्रॉस किया और एंटर किया अचानक मार की जंगलों में तो चलिए सफर शुरू करते हैं तो जैसे ही अमरकंटक की घर्टिया पार करते हैं वहां पर यह बड़ा सा पीपल पेड़ हैं जो कि यात्रियों का स्वागत करते हुए दिखाई देता है और जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो अभी क्यूंकि रेनी सीजन है तो आपको चोटे-चोटे बहुत सारे वाटरफॉल देखने को मिलेंगे जो कि एक्चुरी में बहुत ही अच्छे लग रहे थे उसके बाद हम एक चोटे से धावे पर रुके हमने नाश्ता किया और फिर आगे बढ़े तो देखिए इतने सारे वाटर क्रोसिंग कि देखकर काफी जनती है और हर्याली तो ऐसी जैसे कि आपकी आखों को ठंडक मिल जाए और फिर फाइनली हम अमरकंटक पहुंच गया है और यह यहां के कुछ लोकल हर्प्स है जो कि यहां पर बहुत पॉपुलर है और यह आपको जब आप दूद्धार की रास्ती में जाते हैं तब आप हामफुल नहीं है पट फिर भी आप थोड़ा सा केरफुल जरूर रहिएगा अगर आप अमरकंटक की यात्रा करते हैं तो चलिए इनकी बदमाशियों को देखते हुए हम आगे बढ़ते हैं कि अपर बढ़ते हैं वाटरफॉल देखकर हम जैसे ही दूसरी वाटरफॉल की तरफ बढ़ रहे थे बारिश इतनी तेज हो गए कि हमें वहाँ थोड़ी देर रुकना पड़ा और क्योंकि बारिश बिल्कुल भी नहीं रुक रहे थी तो हम वहाँ से वापस आ गए मंदिर की तरफ जो कि अमरकंट का में अट्राक्शन है तो चलिए आपको दर्शन कराते हैं मंदिर की और दर्शन कराते हैं नर्मदा माता की वैसे तो अमरकंटक बहुत ही खुबसूरत जगह है और एक्स्प्लोर करने के लिए बहुत कुछ है लेकिन क्योंकि हमारे पास टाइंग बहुत कम था और बारिष बहुत तेज हो रही थी तो हम ज़्यादा जगह आपको न घुमा सके न हम घूम सके तो जो भी हमने घुमा या जो भी आपको घुमाया मैं आशे करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो एक लाइक जरूर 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 करिएगा मेरे चानल को सब्सक्राइब करिएगा खुश रहिए स्वस्त रहिए थैंक यू वेरी मच इंजोई दे वीडियो कर लंगे वीड़ियो झाल झाल 2 कि एक सा должно不到 जो कि मालन ना को कि एक सम्याने बडिन कर आंताथ गारी गारी